नमस्कार साथियों, KeyFact में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बेहतर होंगे। सभी सनातनी और राष्ट्रवादी भाई बहनों से अपील रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। नटवरलाल दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के किस्से कहानियां जो हैं वो कम होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। लेकिन अब जो किया है अरविंद केजरीवाल ने, वो इस देश की सुप्रीम कोर्ट पे इतना करारा तमाचा मारा है कि सुप्रीम कोर्ट को भी समझ में नहीं आ रहा है कि इसका जवाब कैसे दे। अब आप सोचेंगे कि मैं सुप्रीम कोर्ट के मुंह पे तमाचा मारने की बात क्यों कर रहा हूं। अरविंद केजरीवाल का एक पीए था, अब इस समय वो भगवंत मान का एडवाइजर हो गया है, उसका नाम था बिभव कुमार। बिभव कुमार ने अरविंद केजरीवाल के ही पार्टी के एक सांसद स्वाति मालीवाल को अरविंद केजरीवाल के घर में पीट दिया। एफआईआर हुआ। एफआईआर होने के बाद वो 100 दिन तक जेल में रहा और उसके बाद उसके उस, उसकी बेल जो है वो सुप्रीम कोर्ट से हुई और सुप्रीम कोर्ट से बेल कराया उसके देश के सबसे महंगे वकील Abhishek Manu Singhvi ने। सुप्रीम कोर्ट ने जब उसको बेल दिया, उससे पहले जो सुनवाई हुई उसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या-क्या उसके बारे में कहा था, इसके बारे में आगे विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन ये मामला फिर तूल क्यों पकड़ लिया है? ये मामला इसलिए तूल पकड़ लिया है कि सुप्रीम कोर्ट के मना करने के बावजूद भी अरविंद केजरीवाल इस समय क्या है, मुख्यमंत्री नहीं है, कोई प्रोटोकॉल नहीं है मुख्यमंत्री का, अपने पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष है। और क्यों इस्तीफा दिया मुख्यमंत्री के पद से? क्योंकि शराब घोटाले में उसका नाम आया था। सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट देते हुए, उसके जमानत का जजमेंट देते हुए यह कहा था कि तुम सीएम ऑफिस का यूज नहीं कर सकते हो, इस्तीफा दे दिया, वो ड्रामा चला। उसी बिभव कुमार को पंजाब सरकार के हेलीकॉप्टर में बिठा करके जम्मू कश्मीर की सैर करा रहा है। कौन? अरविंद केजरीवाल। और इस सवाल को पूछा सबसे पहले किसने? स्वाति मालीवाल ने, बाकायदा फोटो डालते हुए, वीडियो डालते हुए। तो पहले वीडियो देखते हैं, उसके बाद मामला और समझ में आएगा। ये देखिए अरविंद केजरीवाल है, ये पंजाब सरकार का हेलीकॉप्टर है और ये देखिए पंजाब सरकार की सिक्योरिटी, सब सारी चीजें हैं, है ना। ये पीछे देखिए बिभव कुमार खड़ा हुआ है, ठीक, वो सफेद शर्ट। अब इस वीडियो को टैग करते हुए स्वाति मालीवाल ने सोशल मीडिया पे क्या लिखा उसको देख लीजिए। 3.7 लाख करोड़ के कर्ज में दबे पंजाब की जनता के टैक्स के पैसे पर उड़ान भरने वाले हेलीकॉप्टर में अरविंद केजरीवाल अपने गुंडे बिभव कुमार पीछे सफेद शर्ट के साथ जम्मू की वादियों में घूमने आए हैं। चरण जमीन पर पड़े तो आलिशान लैंड क्रूजर गाड़ी में बैठ गए। कल श्री राम के आदर्शों की बात कर रहे थे, आज अपने गुंडे को हेलीकॉप्टर में लेकर के घूम रहे हैं। बिल्कुल साफ है कि इनके मन में सुप्रीम कोर्ट का भी कोई सम्मान नहीं है।
अब तक पंजाब के चार्टर्ड प्लेन में कितनी बार बैठे हैं और टैक्स पेयर का कितना पैसा फूका है, ये अब आरटीआई में भी छिपा लेते हैं। आम आदमी कब खास बन गए पता ही नहीं चला। ये कोई और नहीं कह रहा है, इनके पार्टी की अभी भी ऑफिशियल सांसद है स्वाति मालीवाल। और ये स्वाति मालीवाल कौन है? ये स्वाति मालीवाल जब इन लोगों का परिवर्तन और कबीर नाम का एनजीओ चलता था, सिर्फ तीन लोग हुआ करते थे, अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया, तब से ये स्वाति मालीवाल इनके साथ जुड़ी हुई है। ये स्वाति मालीवाल वही है जो धरना जीवियों के धरने में जाती थी केजरीवाल को प्रोटेक्ट करने के लिए कि हम आए हैं केजरीवाल की तरफ से। ये स्वाति मालीवाल वही है जो दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष लंबे समय तक बनी रही। ये स्वाति मालीवाल वही है जो पर्सनल असिस्टेंट या एक कह लीजिए एडवाइजर के तौर पे लंबे समय तक अरविंद केजरीवाल के साथ काम किया। ये तो अभी भी बिगड़ गई है बात ना। खैर आगे बढ़ते हैं। क्या गुंडों को रखने के लिए, अब सुप्रीम कोर्ट ने क्या टिप्पणी की थी, क्या गुंडों को रखने के लिए सीएम आवास है रहने के लिए या रखने के लिए? स्वाति मालीवाल से मारपीट में जमानत मांगने गया अरविंद केजरीवाल का पीए बिभव कुमार, सुप्रीम कोर्ट ने रगड़ दिया, सारे अखबारों में। ठीक, सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि सीएम हाउस में गुंडे होने चाहिए? विभव को स्वाति की हालत पता थी फिर भी मारा, क्या सत्ता का नशा दिमाग पर चढ़ गया है? ये कौन पूछ रहा है? सुप्रीम कोर्ट पूछ रहा है। और वही सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है कि देखो भाई, सौ दिन तक ये जेल में रह लिया, अब इसको जमानत दे दी जाती है, लेकिन शर्त लगा करके जमानत देता है सुप्रीम कोर्ट। ठीक, मतलब इतना गिरा हुआ पॉलिटिशियंस आपने संसार में नहीं देखा होगा। ये अपने आप को बताता है मैं ब्रह्मांड का सबसे कट्टर ईमानदार हूं। नहीं भैया, ब्रह्मांड के बाद भी कोई ब्रह्मांड होता होगा तो वहां का एक कट्टर बेईमान आदमी है। अच्छा ये देख लीजिए, इस पे धारा क्या क्या लगी बिभव कुमार पे। तीन सौ चौवन बी लगा है, तीन सौ आठ लगा है, तीन सौ तेईस लगा है, पांच सौ छह लगा है, पांच सौ नौ लगा है। मतलब इतनी धाराएं लगी इस व्यक्ति के बाद। जमानत सुप्रीम कोर्ट से हो रही है। सबसे महंगा वकील Abhishek Manu Singhvi खड़ा होकर के जमानत करा रहा है। अच्छा, फिर क्या कहते हैं जज साहब? न्यायमूर्ति सूर्यकांत और न्यायमूर्ति उज्जवल भुइयां की पीठ ने निर्देश दिया कि बिभव कुमार को केजरीवाल के निजी सहायक के रूप में बहाल नहीं किया जाएगा। मुख्यमंत्री कार्यालय में कोई आधिकारिक कार्यभार नहीं दिया जाएगा। और ये पंजाब सरकार के सरकारी हेलीकॉप्टर है, प्राइवेट में घूमे कोई दिक्कत नहीं। पंजाब सरकार के सरकारी हेलीकॉप्टर में अरविंद केजरीवाल किस हैसियत से बैठा और ये बिभव कुमार किस हैसियत से बैठा, ये बात भगवंत मान को बतानी चाहिए और ये बात सुप्रीम कोर्ट को पूछनी चाहिए।
भैया ये ये केवल ArvindKejriwal के लिए नहीं लागू था, ये किसी भी व्यक्ति का नहीं बन सकता है, क्योंकि पावर आएगी, अब पावर आएगी तो वहां से मिसयूज होगा। लेकिन इन अपराधियों को, इन तरीके के तत्वों को पता है कि इस देश में Abhishek Manu Singhvi, कपिल सिब्बल जैसे बहुत सारे वकील हैं जो सुप्रीम कोर्ट में बैठ करके डिफेंड करेंगे और सुप्रीम कोर्ट कहेगा नहीं नहीं, आर्टिकल 21 के तहत इनको स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त है। सुप्रीम कोर्ट को पूछना चाहिए ना इस पे सवाल, लेकिन नहीं पूछा जाएगा। जानते क्यों नहीं पूछा जाएगा? नियम बता दिया जाएगा नहीं नहीं साहब ये वाला ऑर्डर दिया था आपने तो दूसरा वाला ऑर्डर हो गया। खैर, इन्होंने कहा था कि मुख्यमंत्री आवास में प्रवेश नहीं हो सकता, तो मुख्यमंत्री आवास तो केजरीवाल ने भी छोड़ दिया। अब आगे जब सुप्रीम कोर्ट इस तरीके का आदेश देगी तो एक ब्रैकेट बनाएगी कि भैया फला फला राज्य के भी मुख्यमंत्री आवास में नहीं घुस सकते हो। ये किस लिए मना किया गया था? पावर के लिए मना किया गया था। वो पावर ग्रैब कर लिया है और एक तरीके से केजरी गैंग का कब्जा पंजाब के अंदर। भगवंत मान साहब लग ही नहीं रहा है मुख्यमंत्री है, केजरीवाल आगे आगे हेलीकॉप्टर में सब कुछ। क्या किसी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष की ये हैसियत होती है, ये प्रोटोकॉल होता है कि वो उसकी सरकार किसी प्रदेश में हो तो वहां का सरकारी हेलीकॉप्टर यूज करे अपने निजी चीज के लिए, अपने पार्टी के प्रचार के लिए? कौन पूछेगा इस देश में सवाल? सुप्रीम कोर्ट तो तुरंत तिलमिला जाती है कि अरे एक एक जज साहब क्या कह रहे थे जमानत देते हुए, तोता की तरह बोल रही है सीबीआई, आप किसकी तरह बोल रहे हैं मिलार्ड, आप किसकी तरह बोल रहे हैं? और आपके जजमेंट की क्या औकात है केजरीवाल की नजर में? देख लीजिए ना, प्रत्यक्ष किम प्रमाणम, प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या जरूरत है। अब थोड़ा इन्हीं के मित्र कुमार विश्वास जो एक्सप्लेन कर रहे हैं बिभव कुमार के बारे में, वो सुन लीजिएगा 30 सेकंड में।
और एक लैपल लेके आया और जैसे आपकी टीम है ऐसी टीम आई, दो तीन लोग आए, तो एक लड़का मैंने देखा कि वो लाइट उठा रहा है, रख रहा है या कैमरा लगा रहा है। तो मैंने पूछा ये कौन है, तो उसने मुझे बताया कि ये मैंने दस या पंद्रह हजार रुपए पे कबीर जो मेरा फाउंडेशन है उसमें मैंने एक सहायक रख लिया है, पत्रकारिता का कोई कोर्स करके आया है। ये वही सज्जन थे बिभव कुमार, जो बाद में the infamous बिभव कुमार, जो बाद में अरविंद के पीए बने पहले दिन से, और इस पार्टी में, इस आंदोलन में जितना भी नॉन ग्रास रूट काम हुआ, लोगों की चरित्र हत्याएं करानी, उनके खिलाफ ट्वीट्स कराने, उनके बारे में फैमिली के बारे में गंदगियां करनी, या आ, मतलब एक तरीके से जैसे कहते हैं कि वो आ, हर तरह के राजदार विभव, बिभव कुमार बाद में उनके बने।
सुन लिया आपने, ये क्या कह रहे हैं कि आया था एक 10-15 हजार का एक वर्कर था जो पाइप वाइप उठाता था, इन लोगों का कैमरा वैमरा सेट करता था, बताया जाता था कि पढ़ा लिखा व्यक्ति, घोर वामपंथी है, जैसे आतिशी मार्लिना घोर वामपंथी, यह भी घोर वामपंथी है, घोर वामपंथी परिवार से। लेकिन एक पंद्रह हजार की नौकरी करने वाला व्यक्ति आता है और अरविंद केजरीवाल का इतना खास बन जाता है कि उसके लिए सब कुछ अरविंद केजरीवाल दाव पे लगा देता है। आप याद रखिएगा, स्वाति मालीवाल को पीटने के बाद, एफआईआर होने के बाद यह उत्तर प्रदेश पहुंच गया था अखिलेश यादव से मिलने के लिए, उसी बिभव कुमार को लेकर के। ठीक, एक पत्रकार ने बहुत सही धोया था इसका। लेकिन जब उत्तर प्रदेश केजरीवाल पहुंचा था उस समय स्वाति मालीवाल के बारे में पूछा गया, उसको पीटने के बारे में पूछा गया, तो इसकी घिग्गी बच गई थी इसी केजरीवाल की। वो वीडियो भी, क्लिप भी दिखा देता हूं आप लोगों को,
अभी तक आप कुछ बोले नहीं है। आपके ओएसडी आपके साथ में स्वाति मालीवाल के मामले में अभी तक
अरे उससे ज्यादा जरूरी और चीजें भी हैं, कागज हम निकाल लिए हैं।
स्वाति मालीवाल के मामले में अरविंद जी क्या कहेंगे? अरविंद जी आज आपके साथ भी वो आए हैं, आज आपके साथ।
फिर से थोड़ा देख लीजिए, देखिएगा जैसे पूछा जाता माइक कैसे करता, देखिए देखिए जैसे सांप सूंघ गया हो।
अरविंद जी स्वाति मालीवाल के मामले में अभी तक आप कुछ बोले नहीं है। आपके ओएसडी आपके साथ में स्वाति मालीवाल के मामले में अभी तक
अरे उससे ज्यादा जरूरी और चीजें भी हैं, कागज हम निकाल लिए हैं।
स्वाति मालीवाल के मामले में अरविंद जी क्या कहेंगे? अरविंद जी आज आपके साथ भी वो आए हैं, आज आपके साथ में भी आए हुए आपके ओएसडी,
भाजपाई किसी के सगे नहीं है।
आप क्या बोलेंगे स्वाति मालीवाल के मामले में, क्या बोलेंगे आप?
ये है कि भाजपाई किसी के सगे नहीं है
और जो ओएसडी साथ में
और भाजपाई झूठे मुकदमे लगाने वाला गैंग है।
जो ओएसडी केजरीवाल जी आपके साथ घूम रहे हैं उनके लिए क्या कहेंगे? जो ओएसडी आपके साथ में घूम रहे लगातार।
हाँ बोल दो।
संजय जी आपने बात कही थी, आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात।
हाँ मैं बोल रहा हूँ, बोल रहा हूँ, बोल रहा हूँ। एक।
अब इस मसले पे पूछे क्या, बताए क्या अखिलेश यादव? तो अखिलेश यादव माइक उठाते हैं कि केजरीवाल पहले डरा हुआ था, वो माइक इधर उधर कर दिया, भैया मैं ना बताऊंगा इसके बारे में। तब जाकर के संजय सिंह बताता है। ये वही संजय सिंह है जब स्वाति मालीवाल पिटी थी तो स्वाति मालीवाल के घर गया था और ऑफिशियल इसने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि अरविंद के विभव ने गलत किया है, अरविंद केजरीवाल से कहा गया है, अरविंद केजरीवाल ने कहा है कि उसके ऊपर कार्रवाई करेंगे। कार्रवाई क्या करेंगे, तो साथ लेके घूम रहा था। औकात है विभव के खिलाफ बोलने की। अरविंद केजरीवाल को छोड़ करके अरविंद केजरीवाल की पार्टी में किसी की भी औकात नहीं कि विभव के खिलाफ बोल दे, एक लाइन बोल दे। और ये जिसको चाहता है उसको गरियाता है, ये कोई और नहीं कर रहा है, ये इसी के साथ काम करने वाले कर रहे हैं, इसके पार्टी के नेता कहते हैं। ये है बिभव कुमार। अरविंद केजरीवाल के घर के सब्जी से लेकर के अरविंद केजरीवाल के काले पीले नीले सब कुछ मैनेज करने वाला बिभव कुमार है। समझ रहे हैं आप? इसीलिए जब दिल्ली में इसको बैन लग गया इसके हिसाब से सुप्रीम कोर्ट का, तो इसको पंजाब भेज दिया गया। उस खबर को भी मैंने विश्लेषित किया था। आप समझ रहे हैं, ये नैतिकता की बात करते हैं दिन भर, ये नैतिकता की बात करते हैं, ये, ये, ये बताते हैं कि हम बहुत कट्टर ईमानदार हैं। और सुनिए इनके पार्टी वाले क्या कहते हैं, वो और जबरदस्त है। थोड़ा देख लीजिए गुंडे को जब पुलिस लेकर के जा रही थी तो कैसे लेके जा रही थी।
क्या कहेंगे विभव? विभव क्या कहोगे स्वाति मालीवाल को थप्पड़ क्यों मारा आपने? विभव विभव क्या कहोगे स्वाति मालीवाल को मारा? क्या हुआ था वहाँ पे ये तो बता दिए सर। सर वहाँ क्या हुआ था ये तो बता दिए। क्या कहेंगे आप?
सबको सुन लिया आपने, अब चलते हैं मेन खबर पे। ये दे दिए जमानत, प्रवेश और पे रोक लगा दी। स्वाति मालीवाल से मारपीट मामले में बिभव कुमार को सुप्रीम कोर्ट से मिली जमानत। जमानत में शर्त वर्त लगा दी सुप्रीम कोर्ट ने, कोई मतलब नहीं उसका। स्वाति मालीवाल को पिटने का आरोपित बिभव कुमार बना भगवंत मान का सलाहकार, आरटीआई एक्टिविस्ट ने इस बात का किया था खुलासा, तब मैंने इस पे भी वीडियो बनाया था। ठीक, भगवंत मान साहब के पर कतर दिए गए ऐसे। ठीक, now Bibhav Kumar will control Punjab, PA of Arvind Kejriwal. ठीक, अब इन इसकी पार्टी वाले क्या कह रहे हैं? भगवान राम के जैसे केजरीवाल ने भी मर्यादा के लिए गद्दी छोड़ दी, सीएम के इस्तीफे पर बोले सौरभ भारद्वाज। ये भगवान राम है, ये भगवान राम है किसी हैसियत से? अरे रावण लायक नहीं है यार, राम की तो बात ही छोड़ दीजिए, इसको रावण भी कहना अपमान है रावण का, राम की तो बात ही छोड़ दीजिए। इस तरीके की भक्ति हो रही है अरविंद केजरीवाल की। और क्यों हो रही है भक्ति है अरविंद केजरीवाल की? क्योंकि इसकी पार्टी में किसी की कोई हैसियत नहीं है भक्ति करना। एक देखना है वो सीएम बनी है दिल्ली की, वो अरविंद केजरीवाल का स्लीपर रख करके उसके सीट पे कह रही कि अब इस पे शासन करूंगी मैं। पूरी पार्टी ड्रामेबाजी, नौटंकी, काम धाम कुछ नहीं। कुछ कुछ चीजें फ्री की योजनाएं दो चार चला दी, लालीपॉप दिन भर, बातें दिन भर। अभी रोड बनवा रहे हैं दिल्ली में सब, कह रहे हैं अरविंद केजरीवाल चार महीना जेल में रह लिए, बस सारी रोड ही टूट गई उसी समय। साल भर कोई नहीं काम करते हैं, चार साल पांच साल कोई नहीं काम करते हैं, जैसे चुनाव आ जाएगा लॉलीपॉप लेकर के खड़े हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बात क्या है, जनता फंसती भी है, जनता और महान है वहां की, है ना। अब मैं आपको बताता हूं ये हो क्या रहा है। बेसिकली अरविंद केजरीवाल का राजनीतिक अंत चल रहा है। जो लिफ्ट मिलनी चाहिए थी अरविंद केजरीवाल को जेल जाने के बाद, वो मिल नहीं रही है। और क्यों नहीं मिल रही है? क्योंकि इस व्यक्ति के बारे में अब लोग धीरे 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 जान गए हैं कि बतौलेबाज है, सत्ता से चिपकने वाला व्यक्ति है, सत्ता को यूज करने वाला व्यक्ति है। और इसकी पार्टी के लोग भी अब धीरे धीरे जान रहे हैं कि भैया देखो अरविंद केजरीवाल किसी दिन हमको फंसा करके निकल जाएगा अपने, हम फंस जाएंगे यहां तो होगा उसका खेल तमाशा होगा। लेकिन पंजाब में ये चार्टर्ड प्लेन का प्रयोग करता है। आपको पता है ना, पंजाब की एक सांसद है हरसिमरत कौर, जिन्होंने संसद में ऑन रिकॉर्ड बोला था कि हमारा तो प्रधानमंत्री अरविंद केजरीवाल का पीए है, हम प्रधानमंत्री कह रहे हैं, सॉरी, मुख्यमंत्री भगवंत मान अरविंद केजरीवाल का पीए है। वो आता है हेलीकॉप्टर में, चार्टर्ड प्लेन में बैठता है और फिर उसके साथ साथ ये घूमता रहता है, क्योंकि दिल्ली के पास चार्टर्ड प्लेन था नहीं। तो अब भगवंत मान चार्टर्ड प्लेन में चले तो अरविंद केजरीवाल क्यों नहीं चले? तो कहा कि ठीक है भगवंत मान तुम ही लेकर के आओ, चलो घूमते हैं। ये आपने देखा होगा प्रचार करने के लिए, इंडी गठबंधन की मीटिंग के लिए ये सब जाते थे दोनों साथ। लेकिन अब स्थिति यह है कि विभव, ArvindKejriwal, बिभव कुमार और तीसरे नंबर पे भगवंत मान चले गए हैं। कुछ लोग तो यह भी कह रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल को दिल्ली की हकीकत पता चल गई है, वो इस फिराक में है कि किसी तरीके से पंजाब में उसकी एक्सेप्टेबिलिटी बन जाए और वो पंजाब का सीएम बन जाए, चाहे कुछ ही समय के लिए बन जाए। ये स्थिति है। तो दोस्तों ये था विश्लेषण, होप आप लोगों को पसंद आया होगा। आकलन करिएगा इस व्यक्ति की, और सुप्रीम कोर्ट का भी आकलन करिए था जिन्होंने दोनों को जमानत दी हुई है शर्तों के साथ। क्या आपको नहीं लगता ये एक बड़ा तमाचा है न्याय प्रणाली पे, न्याय व्यवस्था पे और जज साहब लोग जो जजमेंट लिखते हैं उसके ऊपर? अब कार्रवाई क्या होगी क्या नहीं होगी, अगर कुछ होती है तो फिर उसके बारे में उसका विश्लेषण किया जाएगा। आप सभी लोग जुड़े, बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी से आग्रह रहेगा कि अगर वीडियो कंटेंट पसंद आता है, चैनल पसंद आता है तो चैनल के लिए डोनेट करिएगा। डोनेट करने के लिए, कंट्रीब्यूट करने के लिए PhonePe Paytm का नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ है, आप मेंबर भी बन सकते हैं, जहां सब्सक्राइब करते हैं उसी के बगल में ज्वाइन बटन है। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।